दोस्तों, बात करने वाले हैं बाजार के अंदर आपको आज किस तरीके का एक्शन देखने को मिल सकता है। आज एक इंपॉर्टेंट डे है, आज है थर्सडे, आज है वीकली ऑप्शंस एक्सपायरी। तो दोस्तों, आप जानते हैं कि जिस दिन वीकली ऑप्शंस एक्सपायरी होती है उस दिन बाजार के अंदर हम लोग को भारी उठापटक देखने को मिलती है। बाजार एक तरफा मूव करते हुए नजर आते हैं या फिर बाजार के अंदर हम लोग को नीचे के लेवल देखने को मिलते हैं या फिर ऊपर के लेवल देखने को मिलते हैं। तो देखिए, आज का जो सेशन है काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है और आप जानते हैं कि काफ़ी सारी खबरें प्राप्त हो रही हैं जो कि कल बाज़ार बंद होने के बाद में निकल के आई थी, तो उन पर भी बाज़ार के अंदर हम लोग को आज रिएक्शन देखने को मिलना है। और वैसे भी आप जानते हैं कि रिजल्ट सीजन चल रहा है, तो काफ़ी सारी कंपनियां अब अपने रिजल्ट अनाउंस करती हुई नज़र आने वाली हैं, तो उनके आधार पर भी हम लोग को अब बाज़ार के अंदर रिएक्शन देखने को मिलेगा। सबसे पहले बात करते हैं अमेरिकी बाज़ारों की। तो लुका छुपी का खेल अमेरिकी बाज़ारों के अंदर देखने को मिल रहा है। एक दिन गिरते हुए नजर आते हैं तो एक दिन बढ़ते हुए नजर आते हैं। कल का जो ट्रेडिंग सेशन अमेरिकी बाज़ारों के अंदर देखने को मिला वो ओवरऑल मजबूती वाला दिखाई दिया। लगभग 102 अंकों की तेज़ी आपको अमेरिकी बाज़ारों के अंदर देखने को मिली। तो कि उम्मीद करके चल सकते हैं कि कहीं ना कहीं अपने इंडियन मार्केट के अंदर भी अच्छा खासा रुझान बनता हुआ नजर आए। दोस्तों, बात करते हैं रियल टाइम इंडेक्स फ्यूचर की। तो इस समय ग्लोबली संकेत किस तरह के दिखाई दे रहे हैं, तो मैं आपको बताना चाहूँ कि निफ्टी फिफ्टी की बात करते हैं तो लगभग फ्लैट कारोबार इस समय निफ्टी फिफ्टी के अंदर देखने को मिल रहा है। लगभग तीन अंकों की गिरावट आपको निफ्टी फिफ्टी के अंदर देखने को मिल रही है। डाउ जोन्स की बात करते हैं तो मजबूती के साथ में कारोबार होता हुआ नजर आ रहा है। एस एन पी फाइव हंड्रेड की बात करें तो मजबूती देखने को मिल रही है। काफ़ी सारे बाजार इस तरह के दिखाई दे रहे हैं जहां पर इस समय हम लोग को मजबूती देखने को मिल रही है और कुछ बाज़ारों के अंदर इस समय गिरावट का भी माहौल है। दोस्तों, जिस तरीके से फिलहाल की डेट में ग्लोबली संकेत हम लोग को दिखाई दे रहे तो कहीं ना कहीं बाजार के अंदर एक रुझान बन सकता है ऊपर की तरफ। दोस्तों, अब रुक कर लेते हैं खबरों वाले शेयर की तरफ। तो सबसे पहले हमारी कंपनी होने वाली है टाइटन। आपको बताना चाहूँ कि कंपनी की तरफ से एक टिप्पणी हम लोग को कल के दिन देखने को मिली और कंपनी के मैनेजमेंट ने बताया है कि कंपनी की सेल्स इस बार बढ़ती हुई नजर आ रही है। तो देखिए, क्यू टू के अंदर एक बड़ा एक्शन हमें देखने को मिल सकता है, लिहाजा खरीदारी बढ़ती हुई नजर आएगी। स्टॉक का प्राइस भी हम लोग को ऊपर की तरफ मूव करता हुआ नजर आ सकता है। तो ये स्टॉक भी आज चर्चाओं में रहने वाला है, इस स्टॉक को भी आप अपने रडार पर रख सकते हैं। तो बात करते हैं अगली कंपनी के बारे में। तो गैस सेक्टर से बिलोंग करती है कंपनी गेल इंडिया लिमिटेड। आपको बताना चाहूँ कि बड़ी हलचल आपको सारी ही गैस कंपनियों के अंदर अभी तक देखने को मिल चुकी है। प्राइस लगातार, स्टॉक प्राइस लगातार ऊपर की तरफ बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँ कि मूडीज़ की तरफ से एक रेटिंग इस कंपनी को दी हुई थी और पहले जो आउटलुक इस कंपनी का निकल के आ रहा था वो नेगेटिव था और इस बार उसे चेंज करते हुए आउटलुक स्टेबल हो चुका है। बी डबल ए थ्री की रेटिंग यहाँ पे देते हुए नजर आ रहे हैं। तो देखिए, बड़ी हलचल इस कंपनी के शेयर के अंदर आज आपको देखने को मिल सकती है। लिहाजा आपको बताना चाहूँगा पिछले एक महीने की जो चाल इस कंपनी के अंदर हम लोग को देखने को मिली है, लगभग चौदह परसेंट का अपसाइड मूवमेंट आपको अभी तक देखने को मिल चुका है। तो ये स्टॉक भी आज चर्चाओं में रहने वाला है, इस स्टॉक को भी आप अपने रडार पर रख सकते हैं। दोस्तों, बात करते हैं अगली कंपनी के बारे में। तो रेल विकास निगम लिमिटेड लगातार चर्चाओं में ये कंपनी रही है। शेयर प्राइस भी लगातार ऊपर की तरफ मूव करता हुआ नजर आ रहा है। वह दिन दूर नहीं जब मल्टी बैगर रिटर्न इस कंपनी के अंदर हम लोग को प्राप्त होंगे। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि एक बड़ी खबर इस कंपनी के अंदर हम लोग को देखने को मिली, जिसका असर आज के दिन शेयर में हम लोग को देखने को मिल सकता है। कल भी आपको स्टॉक के अंदर तेजी देखने को मिली थी।
तो देखिए, मैं आपको बताना चाहूँ कि एक एमओयू साइन करते हुए नजर आ रहे हैं, एक एग्रीमेंट हुआ है और ये जो एग्रीमेंट हुआ है ये ब्रेथवेट कंपनी के साथ में हुआ है। ओवरऑल अगर कुल कीमत की बात करते हैं तो लगभग 10 बिलियन रुपीस के आसपास टोटल ये हमें अमाउंट देखने को मिल रहा है। तो अब देखिए, बड़ी हलचल इस कंपनी के अंदर आपको देखने को मिल सकती है। कंपनी का बिजनेस ओवरऑल बढ़ता हुआ नजर आएगा, तो नॉर्मल सी बात है शेयर प्राइस के अंदर भी अप मूव आपको देखने को मिल सकता है। पिछले एक महीने की बात करते हैं तो गिरावट देखने को मिली थी, लगभग इकतीस रुपये से भी ऊपर के लेवल आपको स्टॉक के अंदर देखने को मिले। उठा पटाख आपको शेयर के अंदर अभी तक देखने को मिल चुकी है। छः महीने की बात करते हैं तो शेयर के अंदर बराबर लगभग तैंतीस रुपये से ऊपर के लेवल देखने को मिले थे। अब वापस से धीरे धीरे करके स्टॉक के अंदर मोमेंटम बना हुआ है। तो ये स्टॉक भी आज चर्चाओं में रहने वाला है, इस स्टॉक को भी आप अपने रडार पर रख सकते हैं। तो बात करने वाले हैं अगली कंपनी के बारे में, तो Sobha Ltd लगातार चर्चाओं में ये कंपनी रही है। अगर रिटर्न के हिसाब से देखा जाए तो लगभग छः महीने के अंदर लगभग पचास परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न अब तक ये कंपनी हम लोग को दे चुकी है। इसी तरीके से अगर एक साल की बात करते हैं तो लगभग एक सौ इक्यानवे परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी आपको स्टॉक के अंदर देखने को मिली। ओवरऑल दोस्तों बताना चाहूँ कि लॉन्ग टर्म के हिसाब से किस तरह की कंपनी दिखाई दे रही है, तो देखिए लगातार अब स्टॉक का जो ट्रेंड इस समय दिखाई दे रहा है वो ऊपर की तरफ है, यानी कि पॉजिटिव बना हुआ है। तो मैं आपको बताना चाहूँ कि कल के दिन जो बड़ी खबर इस कंपनी के अंदर निकल के आई वो सेल्स के रिगार्डिंग है। ओवरऑल कंपनी की सेल्स बढ़ती हुई नजर आ रही है, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं हलचल अब आपको आगे कंपनी के शेयर के अंदर भी देखने को मिल सकती है। आप जानते हैं कि काफ़ी सारी कंपनियों के क्यू टू के रिजल्ट अनाउंस होने हैं, तो उसके मद्देनज़र स्टॉक के अंदर भी एक एक्शन की उम्मीद करके चल सकते हैं। तो ये स्टॉक भी आज चर्चाओं में रहने वाला है, इस स्टॉक को भी आप अपने रडार पर रख सकते हैं। तो बात करते हैं अगली कंपनी के बारे में, तो Microtek डेवलपर्स। आपको बताना चाहूँ कि लगातार चर्चाओं में ये भी कंपनी रही है। अगर रिटर्न के लिहाज से देखा जाए तो पिछले छः महीने काफ़ी शानदार इस कंपनी के हुए हैं। लगभग 126 परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी आपको शेयर्स के अंदर देखने को मिल चुकी है। यहाँ पे एक डेटा निकल के आया है कंपनी के मैनेजमेंट की तरफ से, और इन्होंने बताया है कि जो प्री सेल्स के आंकड़े निकल के आए हैं उसके अंदर इस बार अठासी परसेंट की तेज़ी आपको ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखने को मिल रही है। तो देखिए बड़ी हलचल आपको इस शेयर के अंदर आज के दिन भी देखने को मिल सकती है। यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँ कि पिछले एक साल की जो एक्टिविटी अब तक स्टॉक के अंदर देखने को मिली तो अच्छी खासी रही है। ओवरऑल ये स्टॉक भी आज चर्चाओं में रहने वाला है, इस स्टॉक को भी आप अपने रडार पर रख सकते हैं। दोस्तों बात करते हैं अगली कंपनी के बारे में, तो बैंक है एक्सिस बैंक लिमिटेड। लगातार चर्चाओं में ये बैंक रहा है। निफ्टी फिफ्टी का अच्छा खासा वेटेज माना जाता है। पिछले छः महीने की बात करते हैं तो बारह परसेंट की तेज़ी आपको देखने को मिल चुकी है। एक साल की बात करते हैं तो इकहत्तर परसेंट का उछाल आपको इस बैंक के अंदर देखने को मिला। दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँ कि कंपनी का जो डिपॉजिट है लगातार बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, जिसका पॉजिटिव इंपैक्ट हमें जो क्यू टू के रिजल्ट अनाउंस होंगे उसके अंदर देखने को मिल सकता है। यहाँ पे क्या है कि कल जो बड़ा अनाउंसमेंट इस कंपनी के अंदर हम लोग को देखने को मिला वो मूडीज़ की तरफ से रेटिंग के अंदर चेंज था। तो यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा इससे पहले जो आउटलुक नेगेटिव इस कंपनी का दिखाई दे रहा था, ओवरऑल नेगेटिव से स्टेबल कर दिया गया है। तो बड़ी हलचल इस कंपनी के अंदर आज के दिन आपको देखने को मिल सकती है। तो ये स्टॉक भी आज चर्चाओं में रहने वाला है, इस स्टॉक को भी आप अपने रडार पर रख सकते हैं। दोस्तों बताना चाहूँ कि NAZARA TECH लगातार चर्चाओं में कंपनी रही है। जब से ये स्टॉक लिस्ट हुआ है तब से लेकर अब तक अच्छा खासा रुझान आपको शेयर के अंदर देखने को मिल चुका है।
वन प्ले टेक के अंदर लगभग 76 परसेंट के स्टेक एक्वायर करते हुए नजर आ रहे हैं। तो बड़ी हलचल इस शेयर के अंदर आज के दिन आपको देखने को मिल सकती है। कल भी आपको अच्छी खासी रैली इस स्टॉक के अंदर बनती हुई नजर आई थी। तो ये स्टॉक भी आज चर्चाओं में रहने वाला है। इस स्टॉक को भी आप अपने रडार पर रख सकते हैं। दोस्तों बात करते हैं एक बड़ी खबर के बारे में, लुपिन से रिलेटेड है। तो जिस तरीके से लगातार चर्चाओं में ये कंपनी रही है, तो यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँ कि ये कंपनी रिसीव करते हुए नजर आ रही है tentative approval from US FDA. तो एक टैबलेट के रिगार्डिंग हम लोग को ये जो अप्रूवल मिलता हुआ नजर आ रहा है इस कंपनी के अंदर। तो देखिए बड़ी हलचल देखने को मिल सकती है शेयर के अंदर आज के दिन। ओवरऑल देखा जाए तो पिछले एक साल की एक्टिविटी इस कंपनी के अंदर देखने को मिली है, अभी तक गिरावट वाली ही दिखाई दी है। तो हो सकता है कि अच्छा खासा अपमूव आपको इस शेयर के अंदर आज के दिन देखने को मिले। तो ये स्टॉक भी आज चर्चाओं में रहने वाला है, इस स्टॉक को भी आप अपने रडार पर रख सकते हैं। दोस्तों बात करने वाले हैं अगली कंपनी के बारे में, तो ONGC लगातार चर्चाओं में ये कंपनी रही है। अगर पिछले एक साल का ओवरऑल वॉल्यूम देखा जाए, चाल देखी जाए, तो हर चीज़ में हम लोग को बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। लगभग एक सौ सैंतीस परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी आपको शेयर के अंदर देखने को मिल चुकी है। कल एक बड़ी खबर इस कंपनी के अंदर देखने को मिली, वो ये है कि मूडीज़ की तरफ से रेटिंग में हम लोग को चेंज देखने को मिल रहा है। पहले जो आउटलुक इस कंपनी का नेगेटिव दिखाई दे रहा था, अब नेगेटिव से स्टेबल हो चुका है। तो ओवरऑल बड़ी हलचल इस कंपनी के अंदर आज के दिन देखने को मिल सकती है। तो ये स्टॉक भी आज चर्चाओं में रहने वाला है, इस स्टॉक को भी अब अपने रडार पर रख सकते हैं। दोस्तों बताना चाहूँगा कि अगर आप नए हैं, Demat Account ओपन कराना चाहते हैं तो आप UPSTOX के अंदर Demat Account ओपन करा सकते हैं। इंडिया की बेहतरीन कंपनी है और अभी हाल फिलहाल में कंपनी की तरफ से एक ऑफर भी चल रहा है। कंपनी ओपन कर रही फ्री में Demat Account, तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया हुआ है, वहाँ से जाकर आप सीधे Demat Account ओपन करा सकते हैं। साथ ही मैं दोस्तों बताना चाहूँ कि Q2 results का सीज़न स्टार्ट हो चुका है। काफ़ी सारी कंपनियां अपने रिजल्ट अनाउंस करते हुए नजर आएंगी। तो रिजल्ट्स की latest update पाने के लिए आप telegram चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं, उसका भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया हुआ है। दोस्तों अगर ये पूरी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सकें। Thank you so much for watching.